इंट्रो तो बहुत अमेजिंग था, राइट? I know बहुत बढ़िया लगता है, जितना अच्छा वीडियो में दिखता है ना उससे कहीं ज्यादा अच्छा जब आप रियल लाइफ में ये सेटअप देखते हो, मतलब टीवी के पीछे या मॉनिटर के पीछे, देन उससे ज्यादा कहीं ज्यादा अच्छा लगता है। बट ये वीडियो में I am going to make a guide, because जब मैंने इंस्टाग्राम पे वीडियो डाला था तो आपके कमेंट्स बढ़ गए थे लिटरली कि भाई आपका ही गाइड हमें चाहिए, भले 30 मिनट्स का हो 40 मिनट्स का हो। तो here is a detailed guide जहां पे मैं स्टार्ट टू एंड आपको बताऊंगा कि सारी चीजें क्या करनी है। सबसे पहले तो जानते हैं कि क्या-क्या लगेगा आपको। इसके लिए हमें लगेगी पहली बात तो LED strip. Obviously I am going to use this WS2812B LED strip जो अमेजोन पे मिल जाएगी। And, uh, then we also need Raspberry Pi, Raspberry Pi 2, 3, 4, Raspberry Pi 0W, W2, कुछ भी, कोई भी Raspberry Pi चल जाएगा। India में करंटली Raspberry Pi मिलना थोड़ा मुश्किल है, बट I know आप कुछ वे फिगर आउट कर लोगे जिसके वजह से you can get a Raspberry Pi. अगर आपके किसी फ्रेंड के पास है तो वो भी आप यूज कर सकते हो। एक HDMI splitter चाहिए, ये भी मैंने अमेजोन से ही खरीदा है। And this is a USB capture card, मतलब यहां से HDMI का इनपुट है एंड USB में आउटपुट है जो Raspberry Pi में जाएगा, वो हमें चाहिए। बेसिकली ये सारी चीजें चाहिए एंड कुछ वायर्स चाहिए होंगे जो मैं यहाँ पे मतलब मैंने ऑलरेडी रेडी रखे हैं। एंड एक टाइप सी केबल चाहिए होगी जिसका हमें बलिदान देना पड़ेगा एट द एंड, जिसका एंड हम लोग क्या करेंगे वो सारी चीजें बाद में बात करेंगे। तो ये बेसिक चीजें हैं जो सारी हमें लगेगी। एंड, uh, लेट्स गेट स्टार्टेड। पहले तो Raspberry Pi को रेडी करते हैं। उसके लिए Raspberry Pi में एक मेमोरी कार्ड जाता है, उसे हम, हमें रेडी करना पड़ेगा। एंड उसे रेडी करने के लिए बहुत सिंपल है, बस इसे अटैच कर दो अपने पीसी या लैपटॉप के साथ। एंड, uh, इसके बाद हमें ओपन करना है Raspberry Pi imager software. Now सबसे इंपॉर्टेंट, जो भी सॉफ्टवेयर्स मैं ये वीडियो में यूज करूंगा सब इन सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सारे गैजेट्स की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जो ट्यूटोरियल हम लोग यूज करने वाले हैं दिस पर्टिकुलर वन, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जो भी सॉफ्टवेयर है मैं आपको दिखाऊंगा नहीं कि इंस्टॉल कैसे करना है, बिकॉज इंस्टॉलेशन तो बहुत ईजी होता है। आप सीधा वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर दो and you can start using the software. हम लोग ने मेमोरी कार्ड अटैच कर दिया है पीसी या लैपटॉप जो भी आपका उसके साथ। Choose OS, I am going to select Raspberry Pi OS other, OS Lite select करूंगा यहाँ पे। चूज स्टोरेज में मेमोरी कार्ड सिलेक्ट कर दूंगा एंड यहाँ पे सेटिंग्स आइकॉन पे क्लिक करना है। This is very important. Enable SSH, yes, ये करना ही है, very important by the way. ये सारी चीजें, ये सारी settings very important. Use password authentication, yes. यहाँ पे नीचे आ जाओ, set user name password, I am going to select user name as R Pi. मैं पासवर्ड भी सेम रखता हूँ, कैपिटल आर पाई। ये जो भी आप सेट करोगे ये आपका यूजर नेम पासवर्ड होगा, इसे याद रखना इज वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ आपका वाईफाई जो होगा वो यहाँ पे डाल दो। मेरा वाईफाई, ओके चलो मेरे वाईफाई के डिटेल्स मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। जो भी पासवर्ड है आपको करेक्टली डालना है यहाँ पे। मैं मेरा पासवर्ड, रुको, अरे मैं भूल गया, बराबर डाला था क्या? बिकॉज पासवर्ड अगर गलत डाला है तो Raspberry Pi कनेक्ट होगा ही नहीं। So you have to make sure S S I D मतलब आपके wifi का नेम एंड पासवर्ड आपने बराबर से डाला है। Wireless LAN country India, going to I am going to select India, set local settings save कर देता हूं एंड यहाँ पे राइट कर देता हूं येस। नाउ ये मेमोरी कार्ड पूरा फॉर्मेट हो जाएगा। इसमें अपना Raspberry Pi का जो ओएस है जो हम लोग हम, हमें इंस्टॉल करना है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। थोड़ा टाइम लगेगा, आई विल बी बैक। चलो, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया है and we can remove the SD card, निकाल लिया है। एंड अभी ये एसडी कार्ड डालना है Raspberry Pi में। बहुत सिंपल है, बस ऐसे पीछे के साइड ऐसे डाल देना है, बस हो गया। मेमोरी कार्ड अभी Raspberry Pi में चला गया है एंड अभी हमें Raspberry Pi को चालू करना है because the majority I would say 80% of the work Raspberry Pi पे ही होता है। तो Raspberry Pi को चालू करने के लिए I am going to use a charger, regular USB type C charger use करूंगा मैं। अगर आपका Raspberry Pi पुराना वाला है तो उसमें माइक्रो यूएसबी पोर्ट हो सकता है, so no need to worry about that. जो भी है आपके इसमें अकॉर्डिंगली लगा दो। ये देखो यूएसबी टाइप सी केबल मैंने यहाँ पे जैसे ही लगा दिया, यहाँ पे लाइट लग गया होगा जो आप देख सकते हो, मतलब Raspberry Pi चालू हो रहा है। नाउ Raspberry Pi चालू होके इंटरनेट से कनेक्ट होगा, थोड़ा टाइम लेगा, मतलब अराउंड पांच मिनट तक लग सकते हैं। तब तक मैं आगे की स्टेप आपको बता देता हूँ कि क्या करना है। Raspberry Pi इमेजर का काम हो गया। अभी मैं फिंग टूल्स नाम का सॉफ्टवेयर यूज करने वाला हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ईजिली मिल जाएगा, सो इंस्टॉल करके वो आप देख सकते हो। नाउ ये मैं क्यों यूज कर रहा हूं, मुझे आईपी एड्रेस जानना है Raspberry Pi का, which is very important. Now IP address जानने के लिए आप आपके राउटर के सेटिंग्स में या फिर एडमिन पेज पे भी जा सकते हो। अगर आपको वो पता है कैसे करना है बहुत बढ़िया, बट मैं वो नहीं दिखा रहा हूं बिकॉज हर एक राउटर का अलग अलग होता है। मुझे मेरे राउटर का पता है, लेकिन मे बी आपको आपके राउटर का थोड़ा कुछ अलग होगा, तो आप बोलोगे यार यार कैसे। तो इसके लिए आप सीधा ये सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो, फिंग नाम का। फिंग नाम का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दो। जैसे ही ये Raspberry Pi कनेक्ट हो जाएगा, थोड़े टाइम बाद सारे डिवाइसेस के साथ आपको यहाँ पे Raspberry Pi करके एक दिख जाएगा डिवाइस, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आईपी एड्रेस जो है वो हमें चाहिए, उसको बस यहाँ पे क्लिक करके कॉपी कर दो। आईपी एड्रेस Raspberry Pi का ढूंढने के लिए हम लोग ने ये फिंग नाम का सॉफ्टवेयर यूज किया। इसके बाद हमें सॉफ्टवेयर चाहिए पुटी नाम का, बहुत सिंपल एंड छोटा सॉफ्टवेयर है, इजीली इंस्टॉल हो जाएगा। जो आईपी एड्रेस कॉपी किया था वो आप यहाँ पे आके सीधा पेस्ट कर दो एंड ओपन कर दो। एंड uh, यहाँ पे ये बोलेगा ऐसे ऐसे, ओके एक्सेप्ट कर देते हैं। एंड लॉग इन एज, तो यहाँ पे हमें जो यूजर ने पासवर्ड डाला था वो डालना है। आर पाई हम लोग ने डाला था, पासवर्ड में भी आर पाई, यहाँ पे कुछ टाइप होते हुए नहीं दिखेगा। That is how it works. Password में जब कमांड लाइन या लिनक्स में जब आप टाइप करते हो पासवर्ड तो वो दिखाता ही नहीं है कि आप कुछ टाइप कर रहे हो, और एंटर कर दो। यहाँ पे हम लोग Raspberry Pi के अंदर आ जाएंगे। अगर ये आपको ऐसे दिखा रहा है R Pi at the rate Raspberry Pi, इसका मतलब हम लोग अंदर आ चुके हैं। अभी Raspberry Pi से सीधा कनेक्टेड है। अभी हमें क्या इंस्टॉल करना है, हाइपेरियन, जो अपना मेन प्रोजेक्ट है। तो इंस्टॉल करने के लिए ये वेबसाइट पे आ जाओ। यहाँ पे आपको ये आर पाई, डेबियन, उबंटू ये वाले कमांड है, राइट, ये वाले सिलेक्ट करने हैं। पहला वाला कमांड सिलेक्ट कर लो, कॉपी कर लो, सिंपल पुटी में आ जाओ वापस। यहाँ पे बस राइट क्लिक करना है, ऑटोमेटिकली पेस्ट हो जाएगा। एंटर कर दो, ओके एंटर, ओके सॉरी गलती से दो बार एंटर हो गया, लेकिन ओके सिंगल एंटर में परफेक्ट आ गया था। यहाँ पे वापस सेकंड वाला कमांड हम लोग कॉपी कर लेंगे, यहाँ पे पेस्ट, राइट क्लिक करके and enter, okay, bullseye main, perfect. यहाँ पे सूडो एपीटी गेट ये वाला command and this is the last command. बस तीन कमांड इंस्टॉल करने रहते हैं, इंस्टॉल नहीं डालने रहते हैं एंड एंटर कर देते हैं अभी। And this will, this will and is going to take some time, मतलब पांच से दस मिनट ले सकता है अगर आपका, अ, नया वाला है। अगर आपका थोड़ा पुराना वाला है, Raspberry Pi जीरो डब्ल्यू है लेट्स से, तो वो तो मे बी पंद्रह बीस मिनट भी ले सकता है ये पूरी सारी चीजें इंस्टॉल करने के लिए। सो आपको बस होल्ड करना है, वेट करना है, इसको होने दो। एंड अगर आपको ऐसे कुछ पूछता है कि एक्स्ट्रा स्पेस है उसमें हम लोग को कुछ डाउनलोड करना है, एब्सोल्युटली आपको हमेशा येस करना है, because, uh, ये सारी चीजें जो डाउनलोड हो रही है, all these things are very necessary Hyperion project के लिए, सारे काम करने के लिए बराबर से। एंड ये देखो यहाँ पे कनेक्ट हो गया परफेक्टली एंड ये सारी चीजें डाउनलोड कर लेगा एंड परफेक्ट यहाँ पे सब इंस्टॉल हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हो। आ, कहाँ पे गया हाइपेरियन, ओके चलो इसे बड़ा ही कर देता हूँ। Hyperion has been installed, Hyperion as a service, it will start on each system startup, automatically start होगा जब भी आप स्टार्ट करोगे। एंड इसे एक्सेस कैसा करना है इसके लिए यहाँ पे दिया है, जो आईपी एड्रेस होता है आपके Raspberry Pi का, वो लेट्स से आपका आईपी एड्रेस है one ninety two dot one sixty eight dot one dot one, then, uh, दो डॉट क्या बोलते हैं, कोलन बोलते हैं इसे, दो डॉट को क्या बोलते हैं, कोलन, सेमी कोलन तो ऐसे होता है ना, हाँ, तो कोलन 8090, यहाँ पे 8090 है राइट।
कोलन सेमीकोलन
तो मैं जस्ट इसे क्या करता हूँ, एक, एक सेकंड आपको दिखाई देता हूँ। यहाँ पे मैं इसे बस कॉपी करता हूँ, राइट क्लिक करके क्रोम में आ जाता हूँ, यहाँ पे न्यू टैब एंड यहाँ पे पेस्ट एंड गो। यहाँ पे अगर ये कनेक्टेड है इंटरनेट से एंड सब बराबर हो गया, देन आपको कुछ ऐसा दिखेगा which is the case right now. जैसे कि आप देख सकते हो हम लोग कनेक्टेड है Raspberry Pi से, हाइपेरियन सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया, काम नहीं हुआ है बट हाइपेरियन सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो सेटिंग्स मेन्यू पे आ जाओ, सेटिंग्स लेवल पे आ जाओ, डिफॉल्ट के जगह पे एक्सपर्ट सिलेक्ट कर लो, सेव एंड रीलोड का ऑप्शन कर दो। इवन दो आप एक्सपर्ट नहीं हो बट कुछ ऑप्शंस है जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा, वो यूज करने के लिए एक्सपर्ट लेवल के सेटिंग्स एनेबल करने पड़ेंगे। नाउ इसके बाद हमें जाना है एलईडी इंस्टेंसेस पे, यहाँ पे आना है एलईडी आउटपुट पे एंड, uh, यहाँ पे कंट्रोलर टाइप, हम लोग कौन से एलईडीज यूज कर रहे हैं वो यहाँ पे मैटर करता है। ये जो लाइट्स है जो मैंने आपको दिखाएंगे, दिखाए हैं एंड जो अमेजोन पे मैंने खरीदे हैं, these are WS2812B। तो WS2812B ये देखो यहाँ पे है, तो मैं यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लूंगा। मैक्सिमम एलईडी काउंट 256 है, जीपीआईओ नंबर 18 है। जीपीआईओ नंबर मतलब क्या होता है वो बाद में एक्सप्लेन करते हैं, पहले हम लोग एलईडी लेआउट को फिगर आउट कर लेते हैं। एलईडी लेआउट में क्लासिक लेआउट में यहाँ पे आएंगे तो टॉप बॉटम लेफ्ट राइट ये हमें काउंट करने पड़ेंगे कि एलईडीज कितने हैं। उसके लिए कैसे करना है बहुत सिंपल है। पहले तो आपको led strip लेना है, जो भी led strip आप यूज करने वाले हो वो led strip ले लो। चलो आपको मैं अभी लाइव दिखाई देता हूं कि कैसे इंस्टॉल करना है, वो भी इंपॉर्टेंट है बाय द वे. तो ये देखो ये led strip है जो यहाँ से चालू होता है, मैंने ऐसे लगा दिया है पीछे मॉनिटर के पीछे लगा दिया ऐसे जाके, और जहाँ पे भी बेंड है मैंने ऐसे छोड़ दिया। यहाँ पे आ, कुछ टूल्स आते हैं जो आप यूज कर सकते हो परफेक्ट बेंड के लिए, बट मुझे लगता है कि नहीं होगा तो भी चलेगा, मतलब ये क्या ही फर्क पड़ता है उससे। और यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे एंड हो गया, जहाँ पे भी एंड हो जाता है मैंने वहां पे वो चिपका दिया। एंड यहाँ से मैं पूरा इनपुट दूंगा। इनपुट कैसे लगाने वाला है वो बाद में बताऊंगा। अभी ये क्या करना है पता है, ये सारे एलईडीज का काउंट करना है। जैसे कि ये एलईडीज है एक दो तीन चार पाँच, तो बेचालीस, so forty two on the top. Left में देखते हैं एक दो उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, ओके 22, 42, 42 अपना ये जो नंबर है। तो टॉप में कितने एलईडीज थे वो सारी चीजें यहाँ पे डालनी है। 42 टॉप पे थे, बॉटम में भी थे 42, लेफ्ट में थे 22, राइट में थे 22। ये अप्रॉक्स नंबर भी हो सकता है, बट अगर आप एग्जैक्ट डालोगे तो आप एग्जैक्ट मैच कर पाओगे एंड कलर आपके परफेक्टली मैच भी हो जाएंगे। नाउ यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो जो स्टार्ट इनपुट पोजीशन है वो जीरो पे है। यहाँ पे आना है आपको, एलईडी नंबर्स का ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अपना जीरो पे इनपुट है क्या? नहीं, अपना इनपुट कहीं यहाँ पे बीच सेंटर में, विच इज 86, तो I am going to select 86। But अगर लेट्स से आपने चालू किया है, okay error in LED the hardware, okay this is fine. Now total अब एलईडीज कितने हो गए अपने वो भी काउंट करना इंपॉर्टेंट है। चार दूना आठ, चार त्रिक बारह, एंड अपने टोटल एलईडी काउंट हो गए 128। सो एलईडी कंट्रोलर में वापस आ जाओ, मैक्सिमम एलईडी काउंट 256 लिख दिया है, विच इज ओके. बट यहाँ पे हार्डवेयर एलईडी काउंट कितना है अपना 128, विच इज एग्जैक्ट। तो सेव सेटिंग्स कर देंगे एंड यहाँ पे सेव हो जाएगा। एवरी टाइम मेक श्योर आप सेव सेटिंग्स कर रहे हो, नहीं तो वो सेव ही नहीं होगा। एलईडी लेआउट में वापस आ जाएंगे, this is very important. Top पे 42 एलईडीज, बॉटम पे 42 एलईडीज, लेफ्ट में 22, राइट में 22 एंड इनपुट पोजीशन हम लोग ने 86 परफेक्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है। इसके बाद बाकी के कुछ सेटिंग देख लेते हैं, जैसे कि कैप्चरिंग हार्डवेयर, हमें यूएसबी कैप्चर चालू करना है। अगर मैं इसे एक्टिवेट करता हूँ तो नो कैप्चर डिवाइसेस आ जाएगा, बिकॉज हम लोग ने कैप्चर डिवाइस अपना लगाया ही नहीं है। तो अभी पहले कैप्चर डिवाइस ये वाला अपना अटैच कर देते हैं यहाँ पे, एंड जैसे ही मैं ये कैप्चर डिवाइस अटैच कर दूंगा यहाँ पे आ जाएगा क्या? नहीं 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 नहीं, ओके चलो पहले ये बंद कर देता हूँ। यूएसबी कैप्चर, वापस यूएसबी कैप्चर एनेबल करूंगा तो यहाँ पे देख सकते हो अपना ये आ गया है, जो डिवाइस है जिसमें HDMI इनपुट जाने वाला है वो यहाँ पे आ गया है। अभी देखते हैं कि यहाँ पे जो भी सेटिंग्स है, जैसे कि इनपुट तो ठीक है, ये चलो ठीक है, डिवाइस रेजोल्यूशन कम रखोगे तो भी चलेगा, बिकॉज ये Raspberry Pi से हम लोग कुछ भी देखने नहीं वाले, वो प्रोसेसिंग के लिए यूज करेगा। Six forty by four eighty is more than enough, मतलब चल जाएगा। पांच फ्रेम्स पर सेकेंड तो नहीं चाहिए मुझे, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव फ्रेम्स पर सेकेंड भी चलेगा, बिकॉज मेरा जो है Raspberry Pi वो पावरफुल वाला है। अगर आप Raspberry Pi जीरो यूज करने वाले हो तो आप यहाँ पे कम रख सकते हो, पांच या फिर आठ रख सकते हो। बाकी की सारी चीजें तो I do not think so हमें कुछ भी चेंज करने की जरूरत है। यहाँ पे सेव सेटिंग्स कर देते हैं। यहाँ पे नेटवर्क सर्विसेज पे भी कुछ करने की जरूरत नहीं, इफेक्ट्स कॉन्फ़िगरेटर, सपोर्ट, ओके, बाकी की सारी चीजें आई फील लाइक We are good to go I guess. अभी सेटअप करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट सेटअप है, इसके लिए वापस से कैमरा हमें निकालना पड़ेगा। अभी मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि सारे जो कनेक्शंस है हार्डवेयर साइड पे कनेक्शंस कैसे करने हैं। I will try to make it as simple as possible, लेकिन अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स में कुछ भी आइडिया नहीं है कि कैसे पॉजिटिव निगेटिव काम करता है, देन आई वुड रिकमेंड कोई फ्रेंड ढूंढो जिसने जिसने कभी ऐसे प्रोजेक्ट की है। तो चलो आ जाओ, पहले तो एक्सप्लेन करता हूँ कि पावर सप्लाई कैसे काम करेगा। This is the power supply जो हम लोग यूज करने वाले हैं। यहाँ पे मेंस का कनेक्शन आएगा, मतलब सीधा ये जो यहाँ पे मैंने ये लगाया है, आ, सीधा इसमें ही कनेक्शन डालेगा जिससे पावर सप्लाई चालू होगा। 230 वोल्ट्स जाता है यहाँ पे, आ, यहाँ से हमें 5 वोल्ट्स का आउटपुट मिलता है। रेड मतलब पॉजिटिव, ब्लैक मतलब निगेटिव, सिंपल। अभी ये 5 वोल्ट का सप्लाई हमें लगाना है एलईडी स्ट्रिप को। वो लगाने के लिए एलईडी स्ट्रिप में आपको यहाँ पे कुछ ऐसा देखने के लिए मिलेगा, ऐसा कनेक्शन जो दूसरे साइड, दूसरे साइड का जो कनेक्शन होता है वो कुछ ऐसे दिखता है। तो वो मैंने काट लिया, एक दूसरे एलईडी स्ट्रिप से ले लिया एंड उसमें भी सेम होता है, पॉजिटिव निगेटिव एंड बीच वाला होता है डेटा केबल। तो उसको क्या किया मैंने, ऐसे बड़ा लंबा वायर किया एंड पॉजिटिव जो है इसका 5 वोल्ट का पॉजिटिव आ रहा है वो यहाँ पे पॉजिटिव पे अटैच कर दिया, निगेटिव निगेटिव पे अटैच कर दिया एंड डेटा केबल जो है सेंटर में, जो यहाँ पे सेंटर में हम लोग को लगाना पड़ता है, उसके लिए ग्रीन केबल जो यूज किया है, मैंने भी एक ग्रीन कलर का केबल यूज किया एंड उसके लिए डेटा पोर्ट रेडी कर दिया। जैसे कि आप देख सकते हो, ये देखो ये है डेटा पोर्ट, मतलब बहुत सिंपल है, सिंपल लैंग्वेज में पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव कनेक्ट किया, निगेटिव के साथ निगेटिव कनेक्ट किया एंड डेटा पोर्ट ऐसे रेडी रखा बिकॉज ये हमें अटैच करना है Raspberry Pi के ऊपर। जीपीआईओ 18 पिन जो है इसमें, जो first second third fourth fifth sixth, ये वाला जीपीआईओ 18 पिन है जो हम लोग ने सिलेक्ट किया था, वो हमें अटैच करना है जिससे डेटा जाएगा किसमें, एलईडी स्ट्रिप में। नाउ ये तो हम लोग ने अटैच किया ही नहीं, तो ये पहले मैं अटैच कर देता हूं। मेरे पास ये वाला कनेक्शन अवेलेबल था, बट अगर आपके पास नहीं है तो डू नॉट वरी, ये एलईडी स्ट्रिप में ऐसा भी तो कनेक्शन मिलता है यार, सीधा जैसे कि आप देख सकते हो, सीधा लाइव दिखा दो, मतलब लाइव के साथ लाइव कनेक्ट कर दो, व्हाइट के साथ व्हाइट, डेटा केबल के साथ data cable, simple as that. मुझे ये मिल गया तो मैं ये यूज कर रहा हूं एंड इसे अटैच कर देता हूं यहाँ पे। एंड अटैच करना इज ऑल्सो वेरी सिंपल, बस मुझे ऐसे कर देना है। तो बेसिकली मैंने क्या किया, पॉजिटिव जो 5 वोल्ट आ रहा था वो एलईडी स्ट्रिप को लगा दिया, निगेटिव निगेटिव को लगा दिया एंड डेटा पिन जो मैंने क्रिएट किया था वो Raspberry Pi पे लगा दिया। नाउ ये Raspberry Pi को कैसे चालू करेंगे, उसके लिए तो 5 वोल्ट का सप्लाई लगता है, तो आप एक चार्जर यूज कर सकते हो या फिर मेरे जैसे कर सकते हो कि आप एक यूएसबी टाइप सी केबल ले लो, उसे काट दो and LED strip, sorry not LED strip, USB cable के अंदर भी दो वायर होते हैं इंपॉर्टेंट। यहां पे आ जाओ, ये देखो, एक होता है रेड वाला वायर और एक होता है ब्राउन वाला वायर, या फिर ऐसे व्हाइटिश कलर में हो सकता है depending on the USB cable. So red वाला वायर किसके साथ लगाना है, रेड वाले के साथ, पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ, निगेटिव निगेटिव के साथ। बहुत सिंपल है एंड आपका यूएसबी टाइप सी केबल भी रेडी हो जाएगा, जो बस आपको ऐसे करके यहाँ पे लगा देना है एंड दैट्स इट, आपका Raspberry Pi भी अभी चालू हो जाएगा। हम लोग ने जो ये लगाया है यूएसबी capture card, वो कैसे अटैच करना है, उसके लिए हमें चाहिए ये HDMI splitter. HDMI splitter कैसे काम करता है? बहुत सिंपल है। यहाँ पे HDMI इन, एक HDMI input जाता है जो हमारा लैपटॉप होने वाला है। HDMI input आ जाएगा और वो स्प्लिट करेगा दो सिग्नल में। एक सिग्नल जाएगा मॉनिटर में जहां पे हम लोग देखेंगे एंड दूसरा सिग्नल जाएगा Raspberry Pi में। I hope ये क्लियर हुआ होगा। ये तो बहुत सिंपल है, क्लियर हो रहा है ना, राइट? समझ रहा है? यस, मतलब मैं पूछ जस्ट कंफर्म कर रहा हूं टीम के साथ कि उनको भी समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं। तो चलो मैं आपको अटैच करके ही दिखाता हूं। यहाँ पे ये देखो HDMI cable लिया, लैपटॉप का हमें आउटपुट लेना है तो लैपटॉप के HDMI पे लगा दिया। अगर आपका PC है तो PC पे लगा सकते हो। एंड ये HDMI cable का ये है तो ये HDMI input में जाएगा because this is the input that we are going to use. HDMI input. HDMI out में क्या जाएगा? HDMI out में जाएगा मॉनिटर का पहला आउटपुट, जिसके लिए हम लोग ये अटैच कर देंगे। एंड और एक आउटपुट जाएगा Raspberry Pi में, उसके लिए भी हमें एक, अ, HDMI cable लगेगी जो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। एंड HDMI cable कहाँ पे लगानी है? HDMI out पे, because जो लैपटॉप का आउटपुट है वो हमें दिखना चाहिए Raspberry Pi पे भी एंड मॉनिटर पे एट the same time. इसके लिए हम लोग ने ये सेटअप यूज किया है। बाय the way, ये HDMI splitter run करने के लिए हमें ये ऐसा एक, अ, क्या बोलते हैं इसे, एडेप्टर भी मिला था। एडेप्टर के साथ जो पिन आता है वो हमें यहाँ पे लगा देना है ये एडेप्टर को, तो एडेप्टर भी चालू हो जाएगा। एंड ये एडेप्टर यहाँ पे लगा देते हैं। चलो I guess, अ, अभी ये दो मेन कनेक्शन है जो मैंने साथ में रखे हैं। This is power supply का main connection and this is adapter का 5 वोल्ट का कनेक्शन। तो ये यहाँ पे लगा देंगे तो ये पावर सप्लाई के साथ ये चालू हो जाएगा एंड led strip भी चालू हो जाएगा। आपको लाइव दिखाता हूं। Now if you are using a TV, there is no input that is coming into the TV. It is inside the TV which you cannot take out. So in that case, if you want to use this setup with your TV, then you will need to buy a separate stick, a Fire TV stick or Google TV, uh, or any stick that works. I you can use anything and it works super fine as well. Now it also depends on which type of HDMI splitter you use. This is a HDMI splitter which can output only 1080p. If you want a HDMI splitter which can give 4K output because your TV is 4K or if your monitor is 4K, then you will have to purchase an HDMI splitter which does 4K output as well. Those are very expensive once again, so I decided to go with 1080p one because I'm going to use it with my primary monitor. तो अभी चालू तो कर दिया था सारा सेटअप, लेकिन एलईडीज लाइट ही नहीं हो रही थी। जैसे आपने पीछे के साइड देखा रहेगा कि एलईडी स्टार्ट क्यों नहीं हुई, तो बहुत सिंपल है। यहाँ पे आपको वापस अगर ऐसा हुआ आपके साथ तो आपको यहाँ पे आना है एलईडी आउटपुट में, एलईडी आउटपुट कंट्रोलर्स चेक करना है, WS2812B perfectly selected है क्या। एंड यहाँ पे आपको रहेगा कि in case your LEDs do not work, check here for the log errors basically. तो लॉग पे आ जाते हैं एंड लॉग पे यहाँ पे बोल रहा है कि device is disabled. Why? Because Hyperion must run with root privileges. ये ऐसा एरर आ रहा है हमें, ये पर्टिकुलर एरर। तो इसका क्या सोल्यूशन है? बहुत सिंपल है। मैंने गूगल किया, मुझे मिल गया कि ये कमांड हमें यूज करना है, ये वाला command sudo Update Hyperion user you root, तो इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ। वापस पुटी में जाएंगे हम लोग, तो पुटी में जाने के लिए पहले वाला सेशन बंद करना पड़ेगा। स्टार्ट में आ जाओ, पुटी से कनेक्ट कर लो यहाँ पे। एंड, एंड जो Raspberry Pi का आईपी एड्रेस है जो आपको पता होगा, मतलब वो यूजुअली कांस्टेंट ही रहता है, तो उसे पेस्ट कर दो, ओपन कर दो। एंड यहाँ पे लॉग इन एज आरपाई जो यूजर नेम अपना था, पासवर्ड में भी डाल दो। एंड जैसे ही ये सब हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग सिलेक्ट करेंगे। ओके, ये तो कमांड गलत सिलेक्ट हो गया, ये वाला कमांड हमें करना है, सूडो अपडेट, ये वाला उसे कॉपी कर लेंगे, वापस यहाँ पे आ जाएंगे, पेस्ट करेंगे तो ओके, ये, ये कमांड आ गया, ये हमें एग्जीक्यूट करना है, तो मैं एंटर कर दूंगा। Configure, are you sure you want to run Hyperion under root, yes, ऐसे टाइप करना पड़ेगा एंड एंटर कर देंगे। Disable current services, restarting the Hyperion service. Okay, इसका मतलब अभी हाइपेरियन सर्विस रन होगा फुल फ्लेज मोड में, तो अभी लाइट बंद कर देते हैं, जल्दी आ जाएगा ये। एंड जैसे ही हम लोग वो हाइपेरियन सर्विस रिस्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे कंट्रोलर टाइप में जाके हमें वापस सब सेटअप करना पड़ेगा, which is WS2812B, ये कर लेंगे। जो अपना सारा था, सारा डेटा आपको पता ही है कि जैसे कि ये मेरा 128 है हार्डवेयर एलईडी काउंट, इसमें मैं सेव सेटिंग कर लूंगा, कंटिन्यू कर लूंगा, ओके। एंड यहाँ पे ओके, ये सेव होने दो। जैसे ये सेव हो जाएगा वापस एलईडी लेआउट में चले जाओ, अगर वो चला गया है नो वरीज। टॉप में कितने थे अपने 42, बॉटम में भी 42 एलईडीज थे, तो वो यहाँ पे डाल देंगे। साइड में थे 22 एंड राइट साइड में भी थे 22 एलईडीज। एंड इनपुट पोजीशन अपने लिए था अराउंड I guess 83 select किया था हम लोग ने। सेव लेआउट कर देंगे, यस परफेक्ट यहाँ पे। एंड, uh, यहाँ पे इसको सेव कर दूंगा मैं। बेसिकली जो सेटिंग्स हम लोग ने पहले कर दी थी वो हमें वापस करनी पड़ी, because ये जब हम लोग ने ये जो एरर आया था वो सॉल्व करने के लिए हम लोग को वो करना पड़ा। अभी लाइव वीडियो का ऑप्शन मैं सिलेक्ट करूंगा, यहाँ पे LED numbers, okay live video भी नहीं दिखा रहा है बिकॉज कैप्चरिंग हार्डवेयर में वापस जाके हम लोग को यूएसबी कैप्चर हमें एनेबल करना होगा। यहाँ से डिवाइस सिलेक्ट कर लेंगे, ये सारी सेटिंग्स, चलो फ्रेम्स पर सेकेंड 25 कर देता हूं मैं, यहाँ पे सेव सेटिंग कर दूंगा and okay I guess that's it. And जैसे कि आप देख सकते हो एलईडीज पीछे चालू हो गई है। अभी यहाँ पे आना है आपको वापस, ये, ये यहाँ पे आ जाओ, आरजीबी बाइट ऑर्डर विजार्ड पे आ जाओ, यहाँ पे कंटिन्यू कर दो। अभी ये कौन सा कलर है, ये बता रहा है रेड है, रेड है क्या? नहीं, ये है ग्रीन। अभी कौन सा है? अभी, आ, अभी रेड कलर है, तो हम लोग ये सेव कर लेंगे। एंड जैसे ही हम लोग सेव करेंगे वापस हम लोग कुछ जाते हैं, कुछ वीडियो प्ले करते हैं इधर। एंड जैसे ही एम्बी लाइट वाला कलर टेस्ट चालू करते हैं, यहाँ पे फुल स्क्रीन कर देता हूँ, पूरा व्हाइट है, देखो पीछे एलईडीज भी व्हाइट हो गई है। आ, यहाँ पे रेड हो गया तो रेड हो गया कलर वन, ग्रीन के लिए ग्रीन हो गया, ब्लू के लिए ब्लू हो गया, परफेक्ट काम कर रहा है अभी। And that's it for the entire setup. बस इतना ही है, इजी है, सिंपल है। बस कुछ अगर आपको एरर आए बीच में तो कैसे फिगर आउट करना है वो गूगल करके। एक एरर आई थी जो मुझे पहले भी कभी एरर आई थी जब मैंने ट्राई किया था। And let me tell you one very important thing कि आप जब ये प्रोजेक्ट ट्राई करोगे तो पहली अटेम्प्ट में कभी भी सक्सेसफुल नहीं होता, आपको कुछ ना कुछ इश्यूज आएंगे, कभी बहुत स्टार्ट वाले स्टेप पे आ जाएंगे, कभी, कभी कई बार बहुत एंड वाले स्टेप पे आ जाएंगे। वो सारी चीजें डिपेंड करती है। कमेंट सेक्शन में मैं सबको तो हेल्प नहीं कर पाऊंगा बिकॉज हर एक के एरर अलग-अलग भी हो सकते हैं, तो Google is your best friend. But जो मैंने वीडियो में दिखाएगा, दिखाया है वैसे ही अगर आप करोगे तो मुझे नहीं लगता कोई भी इशू आएगा। अ, सारे प्रोडक्ट्स के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। And, uh, I guess that's it. I hope you enjoyed the video. ऐसे ही मजेदार वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर दो यहाँ पे एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो करो बिकॉज, uh, इंस्टाग्राम पे पहले वीडियोस डालते हैं, देन ट्यूटोरियल हम लोग यूट्यूब पे डालते हैं। Thank you so much.